हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा एक और VACANCY जो कि आई हुई है NATIONAL FERTILIZERS LIMITED में। यहाँ पर जो VACANCY आई है, दो तरीके की VACANCY है, one is for accounts officer and second is for senior manager finance के लिए। तो इसमें हम अगर मैं पोजीशन की बात करूँ, टोटल नंबर ऑफ पोजीशन कितनी है यहाँ पर, टोटल पोजीशन यहाँ पर सेवन, जो कि चार हैं अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए, दो है एसटी के लिए और one is for OBC NCL candidate. इस तरीके से कुल मिलाकर अकाउंट ऑफिसर्स के लिए टोटल सेवन वैकेंसीज हैं। सीनियर मैनेजर के लिए अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर केवल टोटल दो VACANCY हैं, one is for SC and one is for OBC NCL candidates के लिए। तो इस तरीके से दो तरीके की VACANCY यहाँ पर आई हुई है। तो इसके बाद अगर मैं बात करूँ आपका पर्क्स एंड प्लेसमेंट क्या कहाँ पे होने वाला है, तो आपका अकाउंट्स ऑफिसर्स के लिए जो पे स्केल यहाँ पर रखा गया है वो है फोर्टी थाउजेंड से वन लाख फोर्टी थाउजेंड, जिसके अकॉर्डिंग आपका जो सीटीसी बनेगा वो अप्रोक्स इलेवन लैक्स के अकॉर्डिंग बनेगा, टोटल इलेवन लैक्स के अप्रोक्स बनेगा, जो कि इन्होंने यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है। अकाउंट्स ऑफिसर्स के लिए जो सीटीसी होगा वो इलेवन पॉइंट जीरो नाइन लैक्स होगा। इसके बाद जो अपॉइंटमेंट की अगर मैं बात करूं तो आपको कहीं भी अपॉइंट किया जा सकता है at any unit office of NFL और its joint venture across India at any point of time at the discretion of the management, यानी कि आपको कहीं भी यूनिट और किसी भी ऑफिस में अपॉइंट किया जा सकता है ऑल ओवर इंडिया। इसके बाद जो यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशंस क्या मांगा है इन्होंने, मिनिमम क्वालिफिकेशंस मांगा है इन्होंने, चार्टेड अकाउंटेंट होना चाहिए फ्रॉम आईसीएआई या cost accountant from Institute of Cost Accountant of India. इसके अलावा MBA फाइनेंस भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, जो कि फुल टाइम MBA है। मेजर स्पेशलाइजेशन जो होना चाहिए वो फाइनेंस में होना चाहिए और मिनिमम मार्क्स होने चाहिए सिक्सटी परसेंट MBA में, तभी आप इस एलिजिबल हैं इसको अप्लाई करने के लिए। मैक्सिमम एज की अगर मैं बात करूँ तो मैक्सिमम एज है यहाँ पर thirty years for accounts officers और forty five years for senior manager finance के लिए। इसके अलावा इन्होंने एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, जहां पर मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए for apply of account officer positions के लिए, और थर्टीन इयर्स का रखा गया है सीनियर मैनेजर फाइनेंस के लिए। तो यहाँ पर एक्सपीरियंस इस तरीके से बताया हुआ है। कट ऑफ डेट जो है वो थर्टीथ अप्रैल होने वाला है, चाहे वो किसी भी रेस्पेक्ट में एक्सपीरियंस, एज, इसके रेस्पेक्ट में जो भी कट ऑफ डेट होगा वो है थर्टीथ ऑफ अप्रैल। तो गाइज ये कट ऑफ डेट हो गई। इसके बाद अगर मैं बात करूं फीस कितना लगेगा आपका, तो आपका जो फीस लगने वाला है अकाउंट ऑफिसर्स के लिए वो सात सौ रुपये लगेगा और सीनियर मैनेजर्स के लिए वन थाउजेंड। ये फीस आपको डिमांड ड्राफ्ट के रूप में देनी है, जो कि डीडी आपका बनेगा in favour of National Fertilizers Limited payable at New Delhi. अब इसके बाद मैं बताता हूँ आपको, आपको अप्लाई कैसे करना है इसको। तो यहाँ पर कोई ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना है, किसी वेबसाइट पे जाके आपको, आपको एक सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार करने हैं जो कि लिस्ट यहाँ पर बताई गई है, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट यानी कि आपका टेंथ का मार्कशीट हो जाएगी, उसके अलावा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो भी मांगा है उसकी मार्कशीट एंड डिग्री, और उसके बाद सीटीसी, आपका सीटीसी का प्रूफ होना चाहिए, यानी कि इंक्रीमेंट लेटर या फॉर्म 16 प्राइवेट सेक्टर्स वालों के लिए, और इसके अलावा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी करके एक एनवेलप में तैयार करने हैं और उसको कोरियर करना है, पोस्ट करना है इस एड्रेस पर, यानी कि application for the post of, ये आपको पोस्ट का नाम लिखना है, अकाउंट ऑफिसर है या सीनियर मैनेजर फाइनेंस के लिए है, तो ये इस तरीके से आपको एनवलप तैयार करके भेजना है इस एड्रेस पर। एड्रेस है chief manager H R national fertilizers limited, A eleven sector twenty four Noida, Gautam Buddh Nagar UP. इस एड्रेस पर आपको कोरियर कर देना है। इस VACANCY को अप्लाई करने की यानी कोरियर आपको भेजने की लास्ट डेट है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून, जो कि यहाँ पर पहुँच जाना चाहिए इस डेट तक। उसके बाद मैं बात करूँ शॉर्ट लिस्टिंग यानी कि सिलेक्शन कैसे होने वाला है। यहाँ पर फर्स्टली इन्होंने बताया कोई ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट नहीं किया जाएगा, सारी एप्लीकेशंस जो रिसीव होंगी उसको स्क्रूटनाइज किया जाएगा और जो भी एलिजिबिलिटी को मीट कर रहे होंगे उसी बेसिस पर यहाँ पर प्रोविजनली आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा फॉर इंटरव्यू के लिए। लेकिन इन्होंने बताया है कि अगर एप्लीकेशंस ज़्यादा रिसीव होती हैं तब यहाँ पर ये ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट कर सकते हैं इन दिल्ली एनसीआर और एनी अदर सिटीज़, जो भी ये बताएंगे बाद में अगर एप्लीकेशंस यहाँ पर ज़्यादा आई तो। तो गाइस ये सिलेक्शन का प्रोसेस है और लास्ट डेट आपको बता ही दिया है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून होने वाला है। तो गाइस काफ़ी अच्छी VACANCY है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो friends thanks for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो guys thanks for watching this video.